नहीं कि जियो फांड से वाइफाय कनेक्ट कैसे किया जाता है अगर आप भी जाना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप कंप्लीट देख सकते हैं तो सबसे पहले आपको जियो के साथ वाइफाय कनेक्ट करने के लिए आप जिस भी मुवाइल से वाइफाय कनेक्ट करना चाहते हैं उस mobile का जो है आप setting open करेंगे तो चलिए हम यहाँ पर setting open कर लेते हैं तो जैसे ही आप setting open करेंगे तो आपके सामने देखिए कुछ इस तरके का interface खुलेगा तो यहाँ पर अदर wireless connect पर आपको click कर देना है इस पर click करने के बाद आपको जो personal hotpot पर आपको click कर देना है यहाँ से इस personal hotpot को आपको इनेवल कर देना है तो जैसे ही यह इनेवल हो जाएगा उसके बाद आप जिस भी मॉइल से वाइफा केनेक्ट करना चाहते हैं उस मॉइल का data on कर दिजिए नहीं के पाद आप जो आप जो सेटिंग वाले option पहें चले जायेगए तो चली हम यहां पे पे सेटिंग वाले option पहें जाते हैं यह देखें मैं सेटिंग वाले option पहाँचुका है तो यहां पर ağr繼續 करके जिर्फ occupied लीन ऐउंपर देख सकते हैं कि इंगलिश में लिखा रहाता है तो जैसे ही आप इसको किलिक करेंगे तो यहां पर आपके सामने देखिए device खोजा जाएगा आपका कौन सा device है तो यहां पे देखिए मेरा device का नाम है OFO A37 FW तो यहां पे इस वाले OFO A37 पे जो भी आपका device होगा यहां पे नाम खोज लगा यहाँ पे आपको जो भी आपका डिवाइस खुझेगा तो जहाँ पे आपको किलिक कर देना है यहाँ पे जैसे ही हम किलिक करेंगे तो यहाँ पे मेरा पासवर्ट मांगा जाता है जो भी डिवाइस से हम कनेक्ट के हैं उसको यहाँ पासवर्ट को इंटर कर देंगे इस जग तो आप यहां पर देख सकते हैं पुने परियास किया जा रहा है यहां पर देखिए हम आपको दिखा रहा है यह देखिए कनेक्ट हुआ तो यह आप यहां पे connect हो चुका है तो आप यहां पर Facebook यूटूब कुछ भी आप यहां पर चला सकते हैं तो चली हम आपको एक बार चला के यहां पर दिखाते हैं तो पर किलिक करेंगे तो यह देखिये YouTube मेरा जो है उपन हो जाएगा तो आप यहां पर देख सकते हैं यह आवाराट